आपने भी कई बार ट्राई कर लिया, पर वो दानेदार शाही कौरमे वाली बात नहीं आई, तो मायूस नहीं होना है, क्योंकि आज मैं लेकर आई हूँ शादियों में बनने वाली टेस्टी और दानेदार लाजवाब सी चिकन कौरमे की ये रेसिपी। शाही कौरमे को बनाने के लिए हम एक मसाला रेडी कर लेंगे, जिसके लिए हमें चाहिए थोड़ी सी जावित्री, चार पाँच हरी इलायची, दस से बारह काजू, एक से दो चम्मच मगज़, एक चम्मच सफ़ेद तिल और एक चम्मच पिसा हुआ खोपरा। इन सभी चीज़ों को हम थोड़ा मोटा दरदरा सा पीस के साइड में रख लेंगे। अब हम एक पैन में ऑयल को गरम कर लेंगे और इसमें कुछ मखाने और काजुओं को फ्राई करेंगे। काजू और मखानों को हमें बस हल्का सा फ्राई करना है, ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है। बस ये हल्के से फ्राई हो जाएं तो हम इन्हें निकाल लेंगे और इन्हें भी साइड पे रख देंगे। तीन मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने बिल्कुल पतला पतला काट लिया है, इसको भी हमें फ्राई करना है। हाई फ्लेम पर हम इसको फ्राई कर लेंगे ताकि ये जल्दी से फ्राई हो जाए। प्याज जब अच्छे से सुनहरी गोल्डन सी हो जाए तो हम इसको निकाल लेंगे और फैला के रख देंगे। कुछ खड़े गरम मसाले मैंने यहाँ पे लिए हैं, ये भी हम इसमें डाल देंगे। और इसके बाद हम डालेंगे इसमें दो से तीन चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट। एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर हम इसको भूनेंगे, इसके अच्छे से भुनाई कर लेंगे। जब जिंजर गार्लिक पेस्ट अच्छे से भुन जाए तो हम इसमें चिकन ऐड करेंगे। वन के जी मैंने चिकन लिया है और इसे पहले ही अच्छे से वॉश करके रख लिया था ताकि इसका पानी निकल जाए सारा। हाई फ्लेम करके हम चिकन को तब तक भूनेंगे जब तक इसका सारा पानी सूख नहीं जाता। फिर इसके बाद हम इसमें कुछ ड्राई मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ी सी कसूरी मेथी और टेस्ट के हिसाब से हम नमक डाल देंगे। सभी मसालों को अच्छे से मिला लेंगे और इसे थोड़ी देर लो फ्लेम पर भूनेंगे। अब हम इसमें फ्राई करी हुई प्याज ऐड करेंगे। यहाँ पे मैं इसको ऐसे ही डाल रही हूँ, आप चाहें तो थोड़ा क्रश कर लें, पर इसे बारीक करके नहीं डालना है। शुरू में जो हमने मसाला ग्राइंड करके रखा था वो भी डाल देंगे और ढाई सौ ग्राम के करीब मीठा वाला दही, उसको हमने फेंट के वो भी डाल दिया है। बस सारे मसालों को हम अच्छे से मिला देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पर इसकी अच्छे से भुनाई करेंगे। बस जितनी आप इसकी भुनाई करेंगे टेस्ट उतना ही निकल के आएगा। आठ से दस मिनट लगातार भुनाई करने पे देखिए हमारा मसाला बहुत अच्छे से भुन गया है और इसका ऑयल भी ऊपर आ गया है। अब हम इसमें शोरबे के लिए थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, आधा कप के करीब।
इसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें अमूल की फ्रेश क्रीम। आप चाहें तो ताज़ी मलाई यूज़ कर लें और कटा हुआ धनिया और फ्राई करे हुए काजू और मखाने। सभी चीज़ों को हल्के से मिला लेंगे और एक से दो मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पर पकने देंगे। दो मिनट के बाद गैस को ऑफ़ कर दीजिए। लीजिए, रेडी है लाजवाब दानेदार चिकन कौरमा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।